जय हिंद दोस्तों, बहुत बड़ी खुशखबरी और बहुत बड़ी जीत इन जवानों की। आज इनका मुद्दा राज्यसभा में डायरेक्टली पहुंचा, वो भी जीरो आवर सबमिशन में। हाँ जी दोस्तों, आपके साथ मैं Letter शेयर कर रहा हूं और ये 2 अगस्त का है, चार बजकर तेईस मिनट और बीस सेकंड शाम के पीएम पर। और ये मुद्दा उठाने वाले हैं श्री दीपेंद्र सिंह हुड्डा जी। और उन्होंने किस तरह राज्यसभा में इस मुद्दे को उठाया, आपकी वन रैंक वन pension का जरा सुनिए, समझिए और खुशी मनाइए कि ये मुद्दा आखिर चला गया और जिसकी हमें इंतजार था। उन्होंने कहा, sir I wish to raise renew my request to raise following matter of urgent public importance in the Rajya Sabha on, उन्होंने लिखा है अगस्त सो एंड सो। उन्होंने लिखा है सब्जेक्ट पूर्व सैनिकों की जायज मांगों को तत्काल पूरा करने के संबंध में। उन्होंने दिया है मैटर, माननीय सभापति महोदय, देश की रक्षा के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर करने वाले, तैयार रहने वाले हमारे सैनिकों व पूर्व सैनिकों के कल्याण से जुड़ा यह अति महत्वपूर्ण विषय, जिसकी मांग देश के अनेक पूर्व सैनिक संगठन पिछले कई वर्षों से करते आए। समय-समय पर इन संगठनों की अपनी जायज मांगों को लेकर आंदोलन करने को मजबूर होना पड़ रहा है। इनकी प्रमुख मांगों में सेना में तैनात जेसी और ओआर को वन रैंक वन pension की विसंगतियों का निवारण, डिसेबिलिटी pension की बढ़ोतरी, मिलिट्री सर्विस पे में विसंगति को दूर करना और तथा इसको बढ़ाना, समान जोखिम भत्ता, पारिवारिक pension, विधवा pension में बढ़ोतरी, अधिकारियों की तर्ज पर, दोस्तों अधिकारियों की तर्ज पर जेसी और ओआर को टाइम स्केल प्रमोशन सहित अनेकों जायज मांगे हैं। क्या बोला है? जायज मांगे हैं, जिन्हें सरकार को तुरंत मानकर लागू करना चाहिए। आपके माध्यम से मैं मेरे रक्षा मंत्री जी से मैं मांग कर रहा हूं कि पूर्व सैनिकों की सभी मांगें जायज हैं और सरकार इन्हें पूरा करने की दिशा में सकारात्मक कदम उठाए। Your sincerely Shri Deepender Singh Hooda, member Rajya Sabha. और उन्होंने दोस्तों इसको कहते हैं जबरदस्त, जिसको बोलते हैं छक्का। यदि मैं इसकी बात कहूं कि मैंने कहा ना कि यह मुद्दा अब कांग्रेस धीरे-धीरे अपने पाले में ले रही। सबसे बड़ी अच्छी बात है कि उन्होंने इस मुद्दे को इतनी गंभीरता से लिया है कि वन रैंक वन pension के साथ-साथ उससे जुड़ी डिसेबिलिटी pension है, फैमिली pension है, एमएसपी को बढ़ाने वाली बात है, जोखिम भत्ता है, विधवा pension है, वीर नारियों के लिए, यानी सब मांगों को सम्मिलित करके राज्यसभा में जीरो आवर्स में उठाना। मैंने साधुवाद देता हूं। जो भी सैनिकों को, आ, सैनिकों के साथ है, सैनिकों के मुद्दों के साथ है, हम उसका स्वागत करते हैं। और शायद इसको बहुत बड़ी जीत समझना होगा आपको। ये आज ही Letter उन्होंने अपने साइट पर डाला है, मैं उन्हें धन्यवाद देता हूं। और जवानों की जीत है, सभी जवान इस बात से रास हो सकते हैं कि अभी चाहे 6 अगस्त को रामलीला मैदान में हो या कोई भी चीज होगी, अब आपका असर पड़ने लगा है और जबरदस्त असर पड़ रहा है। आप संसद में इधर असर पड़ रहा है तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि मीडिया वाले हमारे पास आए या हमारी आ, आ, वो इंटरव्यू ले या हमारी बात रखें न रखें। अब ये मुद्दा चुनाव से पहले जरूर से जरूर सॉल्व होगा। धन्यवाद दोस्तों।